नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में आपके अपने YouTube channel information with PK पर। मैं हूं पिंकू कुमार प्रजापत और आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन विद PK। जितने भी स्टूडेंट्स अपनी UP Scholarship 2023-24 के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, उन लोगों के लिए आज का वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि इसमें हम आप सभी को बताने वाले हैं समाज कल्याण से जो बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम देने वाले हैं। आपकी स्कॉलरशिप कब तक आपके अकाउंट में आ जाएगी और कुछ स्टूडेंट्स की स्कॉलरशिप जो है भेजी जाने लगी है, तो इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप सभी को हम देने वाले हैं। और जो आप लोगों के स्टेटस हैं वो लगातार अपडेट्स हो रहे हैं, तो इसकी संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में सभी टॉपिक्स की इंफॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों, आप अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हो तो यार चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि UP Scholarship से संबंधित कोई भी जानकारी आपके पास तुरंत पहुंच सके। तो दोस्तों, आपका समय न वेस्ट करते हुए हम सीधे अपने टॉपिक पर चलते हैं और वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, हम बात करने वाले हैं UP Scholarship 2024। आप लोगों का जो स्कॉलरशिप अभी तक नहीं मिला हुआ है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को स्किप नहीं करना है, अन्यथा वीडियो समझ में नहीं आएगा। सीरियल वाइज हम आप सभी को बताते हैं। देखिए दोस्तों, समाज कल्याण से एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है। जो भी स्टूडेंट्स ने अपना जो है स्टेटस चेक नहीं किया है तो अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। पहली बात तो ये है, क्योंकि काफ़ी बड़े अपडेट हो रहे हैं स्टेटस में। बहुत से स्टूडेंट्स का जो पैसा है वो भेजा जाने लगा है, आपके अकाउंट में नहीं भी भेजा जा रहा है। आप लोगों की लिस्ट तैयार की जा रही है, लगातार आपके स्टेटस अपडेट हो रहे हैं। उनमें जिनका स्कॉलरशिप है वो स्कॉलर पूर्णतः लगाया जा रहा है, एडवाइज टाइप में जो है इकट्ठा किया जा रहा है। ये स्कॉलरशिप आखिर आपका आएगा किस डेट से, इसकी भी जानकारी अभी दूंगा। देखिए, पोस्ट मैट्रिक तथा हाई स्कूल वालों का जो भी स्कॉलरशिप का आना है उनका स्टेटस लगातार अपडेट हो रहा है और उनके अकाउंट्स में उनके पैसे जो है जमा किए जा रहे हैं, ना कि भेजे जा रहे हैं। अभी भेजे नहीं जा रहे हैं। आप लोगों के जो भी जो है उसकी प्रक्रिया चेकिंग चल रही है, पूरा स्टेटस चेक किया जा रहा है किसमें क्या कमी है। बहुत से स्टूडेंट्स में बहुत सी कमियां भी निकल कर आई हुई हैं, इसलिए आप ज़रूर अपना स्टेटस चेक कीजिएगा। अगर स्टेटस में कोई भी कमी है तो आप हमारे पास कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और वो कमेंट्स अपने कॉलेज या स्कूल स्तर से भी पूछ सकते हैं, क्योंकि वहीं से आपका अपडेट होगा, उससे आप करेक्शन करवा सकते हैं। अभी पंद्रह मार्च से पहले आपका स्कॉलरशिप आने की संभावना हो जाएगी। पंद्रह मार्च से पहले अगर आप करेक्शन करवा देंगे, आपके में कोई गलती होगी तो आपकी गलती जो है पूर्णतया संभल जाएगी। तो दोस्तों, अब हम बता दें कि आपका स्कॉलरशिप आखिर कब आएगा। तो दोस्तों देखिएगा, जो भी पोस्ट मैट्रिक वाले हैं उनका स्कॉलरशिप 20 मार्च तक आने की संभावना बताई जा रही है। 20 मार्च तक, यानी कि 15 मार्च से स्कॉलरशिप आपका आएगा और 20-25 मार्च तक आपका स्कॉलरशिप आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। क्योंकि आगे लोकसभा चुनाव है तो चुनाव से पहले सभी का स्कॉलरशिप जो है पूर्णतया भेजा जाएगा। और बात करें ग्रेजुएशन वालों का, पोस्ट पोस्ट मैट्रिक के ऊपर वालों का, जैसे B A, B S C, B com, B Ed, D Ed, M A वालों का ये जो स्कॉलरशिप है उनका आखिर कब तक आएगा। तो दोस्तों, आप लोगों का भी स्कॉलरशिप जो है 22 मार्च के बाद में बताया जा रहा है, 22 मार्च के बाद में। अब 22 मार्च को थोड़े दिन रह गए हैं, सभी का स्टेटस जो है अपडेट हो रहा है, सभी का देखा जा रहा है किसमें क्या गलती है। कुछ लोगों के रिजेक्ट भी हो रहे हैं, जिन लोगों के रिजेक्ट हो रहे हैं उनका अभी करेक्शन भी हो जाएगा और करेक्शन करवाकर आप लोग जो है सही करवा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जो भी पोस्ट मैट्रिक तक हैं, दसमोत्तर पोस्ट मैट्रिक मैट्रिक वाले, उनका स्कॉलरशिप जो है 15 से 25 मार्च के बीच में आ जाएगा। और जो भी ग्रेजुएशन वाले हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन वाले हैं, उनका जो है स्कॉलरशिप 22 मार्च के बाद में भेजा जाएगा, ऐसी संभावना जताई जा रही है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करना चाहेंगे। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपके स्टेटस चेक करने में कोई भी कमी है तो वह पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के माध्यम से। चैनल पर वीडियो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार दोस्तों।